आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है PQRS एक चक्रीय चतुर्भुज है, यदि कोण P कोण R से तीन गुना है और कोण S कोण Q से पाँच गुना है तो कोण Q और R का योग है। चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। यहाँ पर इस प्रश्न को समझते हैं एक चित्र के माध्यम से। एक चतुर्भुज बना लिया और ये चतुर्भुज है चक्रीय चतुर्भुज। अब इसमें दिया गया है कोण P कोण R का तीन गुना है, यानी अगर ये कोण X मान लेते हैं तो ये कोण X बटे तीन होगा। तो यहाँ से हल करते हैं, X धन X बटे तीन, इसका मान होगा 180 डिग्री, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने वाले कोणों का योग होता है 180 डिग्री। यहाँ से इसको हल करेंगे तो x का मान आ जाएगा 135 डिग्री। हमें यहाँ पर कोण R निकालना है, कोण R x बटे तीन है, तो यहाँ से कोण R बराबर x बटे तीन यानी कि 45 डिग्री आ जाएगा। अब आते हैं कोण S और कोण Q में। यहाँ पर बोला गया है कोण S कोण Q से पाँच गुना है, यानी कि अगर ये y है तो ये y बटे पाँच होगा। फिर से यहाँ पर समझते हैं, y धन y बटे पाँच बराबर हो जाएगा 180 डिग्री के, यानी आमने सामने वाले कोणों का योग 180 डिग्री किया। यहाँ से इसको हल करेंगे तो y का मान आ जाएगा 150 डिग्री। हमें यहाँ पर चाहिए कोण Q का मान यानी y बटे पाँच, तो कोण Q आ जाएगा 30 डिग्री। अब कोण Q धन कोण R निकालना है, तो यहाँ से कोण Q धन कोण R बराबर दोनों का योग करेंगे, 45 धन 30, 45 और 30 इनका योग आ जाएगा 75 डिग्री। 75 डिग्री हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं अपने सही विकल्प का, तो यहाँ पर हमारा तीसरा विकल्प है 75 डिग्री। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।